आशीष आशीष क्या खाएँगे?
rabri malpua, मगर मैदे वाला नहीं।
ठीक है।
और आज मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहूँगी कि अगर आप मेरी videos देखते हैं तो प्लीज़ इसे लाइक कर दिया कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा और पेज को FOLLOW कर लीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं rabri malpua, वो भी गेहूँ के आटे से। और ये इतनी स्वादिष्ट बनेगी ना कि आपको मैदे वाली भी इसके सामने फीकी लगेगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक लीटर फुल फैट मिल्क ले लिया है। फुल फैट ही लीजिएगा, इससे रबड़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर रबड़ी बनाएंगे। तो रबड़ी बनाने के लिए आप कोई से भी कढ़ाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। लोहे की कढ़ाई बेसिकली बहुत ही अच्छी रहती है रबड़ी बनाने के लिए, लेकिन मेरी लोहे की कढ़ाई गंदी पड़ी हुई थी, इसीलिए मैंने इसी कढ़ाई में डाल दिया दूध। और इसे क्या करेंगे ना कि बॉईल करेंगे जब तक कि यहाँ पर दूध उबलते उबलते बिल्कुल वन बाय थर्ड ना बच जाए। और इसके लिए आपको दूध को कंटिन्यूअसली चलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। फ्लेम को मीडियम कर दे और इसे बीच-बीच में चलाते रहें। अगर आपको किचन में और भी कोई काम है तो आप उसे भी कर लें, लेकिन हाँ, बीच में दूध को चलाते रहिएगा। देखिए यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की हो गई है और दूध बिल्कुल वन बाय थर्ड के करीब हो गया है। एक लीटर दूध दिया था हमने। अब क्या करेंगे, यहाँ पर फ्लेम को बंद कर देंगे। इसे बिल्कुल सुखाना नहीं, एकदम रबड़ी वाला नहीं करना है। अब बना लेते हैं मालपुए की चाशनी। तो मैंने यहाँ पर आधा कप चीनी लिया है और आधा कप चीनी में ही हम क्या करेंगे, आधा कप पानी ऐड करेंगे। और ये आधा कप चीनी वाला जो चाशनी है ना, बिल्कुल परफेक्ट है, ना कम होगा ना ज़्यादा होगा इतना चाशनी बनाने से। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ कुछ केसर के धागे। टोटली ऑप्शनल है, लेकिन कलर बहुत ही अच्छा आता है, हो तो ऐड कर दीजिएगा या फिर स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर चाशनी को अच्छे से हम पकाएंगे, मतलब दो तीन मिनट तक के लिए, बहुत ज़्यादा नहीं। इसे ना हल्का चिपचिपा आपको बनाना है, मतलब ऑयली वाला कंसिस्टेंसी होना चाहिए, जैसे कि हम गुलाब जामुन की चाशनी वगैरह बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। उससे ज़्यादा आपको नहीं बनाना है चाशनी को। फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ गेहूँ का आटा। आधा कप है गेहूँ का आटा, मिक्सी के जार में मैंने इसे ऐड किया है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून सूजी। तो ये मोटी वाली सूजी है, अगर आपके पास बारीक सूजी हो ना तो इसे मिक्सर में चलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इसी में ऐड कर देंगे दो हरी इलायची। इलायची ज़रूर से ऐड कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे, एक बार मिक्सर में चला करके बिल्कुल बारीक कर लेंगे। सूजी मोटी थी तो यहाँ पर आटे और सूजी को इसलिए मैंने ऐड किया ताकि सूजी अच्छे से बारीक हो जाए। देखिए यहाँ पर बिल्कुल फाइन पाउडर बन गया है।
और जो हमने रबड़ी बना करके रखी थी ना, वो भी ठंडी हो गई है, मतलब पूरा ठंडा नहीं करना, हल्का गर्म भी रहेगा तो चलेगा। अब क्या करेंगे कि हम रबड़ी को वन बाय थर्ड निकाल करके रख लेंगे। अंदाजे से ही निकाल रही हूँ, थोड़ा कम ज़्यादा होगा तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसे हम ऊपर से सर्विंग में यूज़ करेंगे और बाकी की रबड़ी में हम आटे को ऐड करेंगे और इसी से हम मालपुए बनाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो सारा आटा आपको एक ही साथ नहीं ऐड करना है, आधा मैंने ऐड किया, एक बार मिक्स कर लेंगे, उसके बाद फिर बाकी का आधा ऐड करेंगे। एक साथ ऐड कीजिएगा ना तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे दूध। तो दूध यहाँ पर टोटल आधा कप लग गया था मुझे, पहले मैंने थोड़ा सा ऐड किया है, थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड कीजिएगा, कभी-कभी कम ज़्यादा आपको लग सकता है, वो टोटली डिपेंड करता है कि आपकी आटे की क्वालिटी कैसी है, आपने रबड़ी को कितना सुखाया है। मतलब अब आपको यहाँ पर क्या करना है ना, इसे दो से तीन मिनट तक के लिए ऐसे ही एक ही डायरेक्शन में फेंटना है, ताकि जो भी रबड़ी के जो लम्स थे ना वो एकदम स्मूथ हो जाए और इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल पोरिंग वाली हमें चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है, एकदम पोरिंग वाली है। बहुत ज़्यादा आपको पतला नहीं करना है या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। वैसे मेजरमेंट तो मैंने बताया ही है, तो कोई भी गड़बड़ी नहीं होगी। अब तेल को यहाँ पर आपको मीडियम गर्म करना है और एक एक करके आपको यहाँ पर सारे मालपुए तलने हैं। तो एक बार में मैंने यहाँ पर तीन मालपुए दिए हैं, तो इसी तरह के आप किसी पैन का इस्तेमाल कीजिएगा तो एक बार में दो, तीन, चार मालपुए चले जाएंगे आराम से। एक साइड जब ये थोड़ा सिक जाए ना तो आपको दूसरे साइड इसे पलट लेना है और फ्लेम को मीडियम रखना है और इसे दोनों साइड अच्छा सा कलर आने तक के लिए इसे तल लेना है। बहुत ज़्यादा भी कलर नहीं लाना है, नहीं तो जो मालपुए है ना कुरकुरे बनेंगे, सॉफ्ट नहीं बनेंगे। उसके बाद आप क्या करें ना कि मालपुए को ऐड कर दे चाशनी में। यहाँ पर जो चाशनी है ना हल्की सी गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। इसी तरह से हम क्या करेंगे ना कि बाकी के मालपुए यहाँ पर तल करके तैयार करेंगे। जो नॉर्मल वाली कढ़ाई होती है ना उसमें मत तलिएगा, इसी तरह के चौड़े पैन का इस्तेमाल कीजिएगा। एक मिनट के बाद ही हम यहाँ पर क्या करेंगे, मालपुओं को निकाल लेंगे चाशनी से और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है देखने में। जो भी एक्स्ट्रा तेल हो ना आप उसे दूसरे झारे से दबा करके आराम से निकाल सकते हैं। और आज मैंने मालपुओं को तलने के लिए घी का इस्तेमाल किया है, आप कोई भी तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल का बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिएगा। यहाँ पर मालपुए बन कर के तैयार हैं और अभी उन्हें दो तीन मालपुए खा लिए हैं ऐसे ही चाशनी वाले, क्योंकि उसे रबड़ी वाले मालपुए बिल्कुल पसंद नहीं आते हैं। और अब हम गार्निश कर लेंगे रबड़ी को। तो आप इस तरह से मालपुओं के ऊपर रबड़ी को डालें और अगर आपको इसे फ्रिज में रखना हो ना तो बिना रबड़ी के ही आप इसे रख सकते हैं, पाँच से सात दिन तक के लिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो चलिए आशीष को टेस्ट करवाते हैं।
अरे वाह, इतनी जल्दी बन भी गया।
खा के बताइए कैसा लग रहा है।
तो आप भी इस होली इस रबड़ी मालपुए की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी।
बहुत टेस्टी लग रहा है।